जय हिंद दोस्तों, आज के इस वीडियो में स्पोर्ट्स यानी कि खेल से रिलेटेड एमसीक्यू करेंगे, जिसमें हम लोग छत्तीसगढ़ और भारत दोनों में हुए खेल के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, यहां से आपके HOSTEL WARDEN एग्जाम में एक नए क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा। देखते हैं पहला क्वेश्चन है, ओलंपिक के तैंतीसवें संस्करण यानी कि 2024 के ओलंपिक का आयोजन कहाँ हुआ? तो राइट आंसर हो जाएगा पेरिस में। ठीक है दोस्तों, पेरिस में इसका आयोजन किया जाता है, इसलिए इसका नाम क्या पड़ा, पेरिस ओलंपिक भी इसे कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस खेल को 2024 के ओलंपिक में पहली बार शामिल किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ब्रेक डांसिंग को। ठीक है दोस्तों, जो ब्रेक डांसिंग था इसे ओलंपिक 2024 में पहली बार शामिल किया गया है। अगला देखते हैं, पेरिस ओलंपिक 2024 में महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में कांस्य पदक किस-, किसने जीता? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मनु भाकर ने। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों मनु भाकर ने 2024 में महिलाओं की 10 मीटर एयर पिस्टल स्पर्धा में कांस्य पदक जीता। और ये दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पेरिस 2024 ओलंपिक खेलों में भारत के ध्वजवाहक कौन थे? तो राइट आंसर हो जाएगा इसका पीवी सिंधु और शरत कमल। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। अगला देखते हैं, किसने पेरिस 2024 ओलंपिक में 10 metre air pistol mixed team shooting event में कांस्य पदक जीतकर इतिहास रच दिया? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका मनु भाकर और सरबजीत सिंह। ठीक है, ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, ओलंपिक में भारत के सेफ डी मिशन के रूप में किसे चुना गया? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों गगन नारंग को। ठीक है, गगन नारंग को ओलंपिक में भारत के सेफ्टी मिशन के रूप में चुना गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओलंपिक 2024 में जूरी सदस्य के रूप में नियुक्त होने वाली पहली भारतीय कौन बनी? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका बिल्किस मीर। ठीक है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। अगला देखते हैं दोस्तों, ओलंपिक 2024 के लिए क्वालिफाई करने वाली एकमात्र भारतीय वेटलिफ्टर कौन है? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों मीराबाई चानू। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला देखते हैं, पेरिस ओलंपिक में भारत के लिए मशाल वाहक कौन बने? तो राइट आंसर हो जाएगा अभिनव बिंद्रा। ठीक है दोस्तों, अभिनव बिंद्रा 2024 पेरिस ओलंपिक में भारत के मशाल वाहक बने। अगला क्वेश्चन है, किस पैरा भारतीय पैरा एथलीट ने 2024 पैरा ओलंपिक में पुरुषों की 50 मीटर पिस्टल एस एच वन स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका, ठीक है, Manish Narwal, option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, पुरुषों की 50 मीटर पिस्टल एस एच वन स्पर्धा में रजत पदक किसने जीता? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सिंहराज अधाना ने, ऑप्शन नंबर ए। अगला देखते हैं, किस भारतीय पैरा एथलीट ने पुरुष एकल बैडमिंटन एस एल थ्री स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों प्रमोद भगत ने। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, पुरुष एकल बैडमिंटन एस एल थ्री स्पर्धा में कांस्य पदक किसने जीता? तो राइट आंसर हो जाएगा मनोज सरकार ने, ठीक है दोस्तों, मनोज सरकार ने पुरुष एकल बैडमिंटन एस एल थ्री स्पर्धा में कौन सा पदक जीता? तो कांस्य पदक जीता इसने। अगला देखते हैं, इस भारतीय पैरा एथलीट ने पुरुष एकल बैडमिंटन यानी कि एस एल फोर स्पर्धा में रजत पदक जीता? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों Suhas Yathiraj, option number A. Next question है, पुरुष एकल बैडमिंटन एस एच सिक्स स्पर्धा में किसने स्वर्ण पदक जीता? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों कृष्णा नगर, ठीक है, कृष्णा नगर ने। इसने दोस्तों पुरुष एकल बैडमिंटन एस एच सिक्स स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीता। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस भारतीय पैरा एथलीट ने महिलाओं की 50 metre rifle three position S H one स्पर्धा में कांस्य पदक जीता? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों अवनी लेखरा, ठीक है। और दोस्तों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, very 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 important question है, याद रखिएगा। क्या है क्वेश्चन कि पैरा एथलीट ने भारत महिलाओं की 50 मीटर राइफल थ्री पोजीशन यानी कि एस एच वन स्पर्धा में कांस्य पदक जीता, तो अवनी लेखरा ने जीता। नेक्स्ट है, पुरुषों की व्यक्तिगत रिकर्व तीरंदाजी स्पर्धा में कांस्य पदक किसने जीता? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों हरविंदर सिंह ने, ठीक है। नेक्स्ट है, किस भारतीय पैरा एथलीट ने पैरालंपिक में तैराकी में सबसे अधिक स्वर्ण पदक जीतने का रिकॉर्ड बनाया? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों त्रिशा जोरना ने, ऑप्शन नंबर डी। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेरिस 2024 ओलंपिक में भारतीय क्लब थ्रोअर यानी धर्मवीर ने कौन सा अवार्ड जीता? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों इसका स्वर्ण पदक जीता इसने, ठीक है। दोस्तों पेरिस 2024 पैरालंपिक में भारतीय क्लब थ्रोअर कौन? तो धर्मवीर ने, इसने स्वर्ण पदक जीता। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। आईपीएल 2024 का फाइनल मैच किस स्टेडियम में खेला गया? ऑप्शन है Eden Garden, M A Chidambaram stadium, Narendra Modi stadium या फिर अरुण जेटली स्टेडियम। तो राइट आंसर हो जाएगा option number A, M A Chidambaram stadium पर आईपीएल 2024 का फाइनल खेला गया, ठीक है। देखिएगा कि आईपीएल 2024 का जो फाइनल था ये 26 मई 2024 को खेला गया था, ठीक है। किसके किसके बीच में? तो केकेआर और एसआरएच के बीच में खेला गया, जिसमें जो केकेआर की टीम थी कोलकाता नाइट राइडर्स की, वो विजेता टीम रही। अगला देखिएगा कि आईपीएल 2024 का खिताब किस टीम ने जीता? ऑप्शन है आरसीबी ने, एसआरएच ने, केकेआर ने या फिर जीटी ने। कि कौन सी टीम ने जीता? तो राइट आंसर हो जाएगा केकेआर ने जीता, ठीक है। केकेआर ने एसआरएच को बीट करके, एसआरएच को बीट करके कौन विनर बना? केकेआर बना था। देखिएगा दोस्तों कि सबसे पहले जब आईपीएल का स्थापना किया गया था, ठीक है, तो 2008 में कौन जीता था? राजस्थान रॉयल्स जो था ये जीता था। इसके बाद दोबारा जीते ही नहीं हो। शुरुआत तो पहले से किए थे लेकिन अभी तक अंत भी नहीं हुआ है ना, तो दो दूसरा दो बार जीते हैं, ठीक है। इसके बाद 2009 में कौन? तो डेक्कन चार्जर्स, और इसी का नाम जो था वो एसआरएच कर दिया गया है, ठीक है। 2010 में सीएसके चेन्नई सुपर किंग्स, 2011 में भी सीएसके, 2012 में केकेआर और 2013 में जीता था मुंबई इंडियंस, ठीक है। 2014 में कौन, तो केकेआर जीता था फिर से। इसके बाद 2015 में फिर से मुंबई इंडियंस, 2016 में सनराइजर्स हैदराबाद, ठीक है। फर्स्ट टाइम ये है ये इसका सनराइजर्स हैदराबाद का। और क्या हुआ था कि डेक्कन चार्जर्स नाम था तब जीता था, ठीक है। उसके बाद से इसके बाद 2017 में मुंबई इंडियंस, 2018 में चेन्नई सुपर किंग्स और 2019 में फिर से मुंबई इंडियंस जीतता है, ठीक है। 2020 में भी मुंबई इंडियंस जीतता है और 2021 में सीएसके, 2022 में आपका गुजरात टाइटंस, ठीक है, जीटी, ये भी वही वन टाइम है इसका। इसके बाद 2023 में कौन जीता है, तो सीएसके, और 2024 में अपना केकेआर, ठीक है। ये कौन सा हो गया इसका, तो ये थर्ड टाइम हो गया। अगला देखिएगा, अगला सवाल है हमारा कि वर्ष 2024 में आईपीएल का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया? ऑप्शन है 15, 16, 17 या फिर 18। कौन सा कौन सा संस्करण यानी कि कौन सा सीजन आयोजित किया गया था? तो राइट आंसर है सेवनटीन्थ, ठीक है। कौन सा सीजन था, तो सत्रहवां सीजन था। अगला है आईपीएल 2024 में कितनी टीमों ने भाग लिया है? ऑप्शन है 10 team, 11 team, 12 team, 13 team. Right answer हो जाएगा 10 टीम ने भाग लिया आईपीएल 2024 में, ठीक है। कौन कौन सी टीम रही, तो देखिएगा कि एक तो CSK, Delhi capital, Gujarat Titan, KKR, आपका लखनऊ सुपर लखनऊ सुपर जायंट्स, इसके बाद है मुंबई इंडियंस, पंजाब किंग्स, इसके बाद कौन सा है तो आरआर राजस्थान रॉयल्स और है आपका आरसीबी यानी कि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु और सनराइजर्स हैदराबाद एसआरएच। आईपीएल 2024 का टाइटल स्पॉन्सर कौन सी कंपनी रही है? ऑप्शन है वीवो, टाटा, ड्रीम इलेवन या फिर बायजूस। कौन सी टीम रही, कौन सी कंपनी रही? तो राइट आंसर है टाटा, ठीक है। आईपीएल 2024 का जो टाइटल स्पॉन्सरशिप था ये कौन है 2024 का, तो टाटा आईपीएल। आईपीएल 2024 के फाइनल में मैन ऑफ द मैच का पुरस्कार किसने जीता? देखिए आईपीएल 2024 के फाइनल में जो मैन ऑफ द मैच का जो पुरस्कार था ये किसने जीता, तो राइट आंसर हो जाएगा मिचेल स्टार्क ने। आईपीएल 2024 में ऑरेंज कैप किसने जीता? देखिए आईपीएल 2024 में जो ऑरेंज कैप है, ठीक है, ये किसने जीता, तो विराट कोहली ने जीता। अगला सवाल है आईपीएल 2024 में पर्पल कैप किसने जीता? देखिए पर्पल कैप उसे मिलता है, ठीक है, जो कि क्या करता है, सर्वाधिक विकेट लेता है, तो किसने लिया था, हर्षल पटेल ने, ठीक है। नेक्स्ट है देखिएगा हर्षल पटेल, इसने 14 इनिंग्स में 24 विकेट लिए, ठीक है। इकोनॉमी कितना था तो 9.73 और एवरेज 19.87 का था। हर्षल पटेल की बात करें, हर्षल पटेल ने 24 विकेट लिया। इसके बाद वरुण चक्रवर्ती, इसने कितना 21 विकेट, जसप्रीत बुमराह 20 विकेट और टी नटराजन इसने हमने 19 विकेट लिया, ठीक है। ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। अगला देखिएगा कि आईपीएल 2024 में सबसे मूल्यवान खिलाड़ी यानी कि सबसे वैल्यूएबल प्लेयर कौन बने, तो राइट आंसर हो जाएगा सुनील नरीन, ठीक है। देखिए सबसे वैल्यूएबल प्लेयर ये इसलिए बने क्योंकि देखिए सबसे वैल्यूएबल प्लेयर कौन होता है, जो बॉलिंग और बैटिंग दोनों में ही अच्छा परफॉर्मेंस करता है, उसे क्या मिलता है, सबसे मूल्यवान खिलाड़ी का पुरस्कार दिया जाता है। अगला सवाल देखिएगा, आईपीएल 2024 में emerging player of the season का अवार्ड किसे मिला? तो देखिए आईपीएल 2024 में emerging player of the season का जो अवार्ड था वो मिला नीतीश रेड्डी को। अगला सवाल है, आईपीएल 2024 में फेयर प्ले अवार्ड किस टीम को मिला है? देखिए आईपीएल 2024 में फेयर प्ले जो अवार्ड है ये एसआरएच को मिला, यानी कि सनराइजर्स हैदराबाद, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा कि आईपीएल 2024 के बाद किस खिलाड़ी ने संन्यास की घोषणा की? ऑप्शन है एम एस धोनी, दिनेश कार्तिक, अजिंक्य रहाणे या फिर एम डी शमी। देखिए धोनी तो लेने से रहे संन्यास, ठीक है, तो किसने लिया है? दिनेश कार्तिक ने लिया है, ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल है, सबसे ज्यादा बार आईपीएल का खिताब किस टीम ने जीता है? ऑप्शन है सीएसके, एमआई, आरसीबी या फिर ए एंड बी बोथ। तो राइट आंसर हो जाएगा ए एंड बी बोथ। देखिए यदि आपसे अगर एक ऑप्शन इसमें से ना रहे, ठीक है, मान लीजिए कि एम आई ना रहे तो क्या हो जाएगा? सीएसके हो जाएगा, या फिर सीएसके ना रहे तो कौन हो जाएगा? मुंबई इंडियंस हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखिएगा कि आईपीएल नीलामी का सबसे महंगा खिलाड़ी कौन बना है? ऑप्शन है Cameron Green, Hardik Pandya, Mitchell Starc या फिर पैट कमिंस। तो राइट आंसर हो जाएगा मिचेल स्टार्क। देखिए मिचेल स्टार्क जो थे इनका देखिएगा तो 24.75 करोड़ इनका जो प्राइस था कितने में बिके ये 24.75 करोड़। इसके बाद सेकंड नंबर पर पैट कमिंस, इन्होंने 20.50 करोड़ रुपए। चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं, छत्तीसगढ़ क्रिकेट प्रीमियर लीग सीसीपीएल 2024 में कितने टीमों ने भाग लिया? तो देखिए सीसीपीएल 2024 में कुल छह टीमों ने भाग लिया। कौन कौन से टीम थे? तो बिलासपुर बुल्स, ठीक है, जिसके कप्तान से शशांक सिंह, रायगढ़ लॉयंस जिसके कप्तान शुभम अग्रवाल, सरगुजा टाइगर जिसके कप्तान से आशुतोष तिवारी और रायपुर राइनोस जिसके कप्तान थे अमनदीप खरे और राजनांदगांव पैंथर्स, ठीक है, जिसके कप्तान कौन थे? तो अजय मंडल और बस्तर बाइसन्स जिसके कप्तान थे शशांक चंद्राकर, ठीक है। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखिएगा कि जो सीसीपीएल 2024 था दोस्तों, इसका आयोजन कब से कब तक चला था? सात से सोलह जून, सात से सोलह जून 2024 को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, छत्तीसगढ़ क्रिकेट प्रीमियर लीग सीसीपीएल 2024 का विजेता टीम है, कौन सा विजेता टीम है? तो देखते हैं Bilaspur Bulls, Raipur Rhino, Raigarh Lions या फिर बस्तर बाइसन। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों रायपुर राइनो, ठीक है। विजेता टीम कौन सा था? तो रायपुर राइनो विजेता टीम था और रायपुर राइनो को कितना मिला? तो पंद्रह लाख रुपए रायपुर राइनो को विजेता टीम को मिला। इसके साथ ही एक कप भी दिया गया। इसके बाद है जो बिलासपुर बुल्स, ठीक है, किसके किसके बीच में खेला गया था फाइनल मैच? तो बिलासपुर बुल्स और रायपुर राइनो के मध्य में खेला गया था। तो बिलासपुर बुल्स को कितना मिला? तो 11 लाख रुपए। सेकंड नंबर वाले को कितना मिला? तो 11 लाख रुपए मिला। अगला क्वेश्चन देखते हैं, छत्तीसगढ़ cricket premier league CCPL 2024 purple cap विजेता कौन है? तो देखिए दोस्तों पर्पल कैप विजेता जो है वो कौन है? आशीष चौहान। आशीष चौहान जो है दोस्तों ये पर्पल कैप विजेता है, ठीक है। इसके अलावा देखते हैं जो आशुतोष सिंह है दोस्तों ये ऑरेंज कप विजेता है। क्या ऑरेंज कप विजेता है आशुतोष सिंह। शशांक चंद्राकर के बारे में याद रखिएगा कि सबसे तेज अर्धशतक, अर्धशतक सबसे तेज अर्धशतक खिलाड़ी हैं शशांक चंद्राकर। आशीष डहरिया जो है दोस्तों ये इमर्जिंग प्लेयर हैं। इमर्जिंग, इमर्जिंग प्लेयर कौन बना था? तो इमर्जिंग प्लेयर बने थे दोस्तों आशीष डहरिया। अगला क्वेश्चन देखते हैं, छत्तीसगढ़ क्रिकेट प्रीमियर लीग सीसीपीएल 2024 का ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया था? तो देखिए दोस्तों सीसीपीएल 2024 का जो ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया था ये सुरेश रैना को बनाया गया था, ठीक है, पूर्व भारतीय क्रिकेटर सुरेश रैना। अगला क्वेश्चन देखिएगा, वर्ल्ड यूथ फेस्टिवल 2024 सोची रूस में छत्तीसगढ़ से कौन-कौन से शामिल होंगे? तो इसका राइट आंसर देखेंगे हम लोग, एक तो श्री सिमरदीप स्याल और दूसरे राजदीप स्याल, यानी कि उपरोक्त दोनों जो है दोस्तों ये आपका सोची रूस में जो आयोजित होने वाला है, ठीक है, वर्ल्ड यूथ फेस्टिवल 2024 उसमें शामिल होंगे सिमरदीप स्याल और राजदीप स्याल। और इसका जो आयोजन है दोस्तों ये 1 से 7 मार्च 2024 को किया गया था। कब से कब तक किया गया था इसका आयोजन? तो 1 से 7 मार्च 2024 को। अगला क्वेश्चन है, अस्सीवीं महंत राजा सर्वेश्वर दास स्मृति अखिल भारतीय हॉकी प्रतियोगिता 2024 का आयोजन कहाँ किया गया था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों राजनांदगांव में किया गया था, ठीक है। कब किया गया था? तो इसका जो शुभारंभ हुआ था, इसका शुभारंभ कब हुआ था? तो 29 जनवरी को इसका शुभारंभ हुआ था, ठीक है। और फाइनल कब हुआ था? तो देखिए दोस्तों इसका जो फाइनल हुआ था ये 7 फरवरी को हुआ था, ठीक है। विजेता कौन बना था? तो इंडियन एयरफोर्स जो ई दिल, नई दिल्ली है वो इसका विजेता बना था। अगला देखिएगा, सैंतीसवीं राष्ट्रीय ताइक्वांडो सब जूनियर स्पर्धा 2024 में छत्तीसगढ़ ने कितने पदक जीते? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों 3 कांस्य पदक और 1 रजत पदक जीता छत्तीसगढ़, ठीक है। इसके अलावा सर्वाधिक कौन जीता? तो असम, असम 6 स्वर्ण पदक जीता। 6 स्वर्ण किसने कौन जीता? तो असम जीता, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, राष्ट्रीय तीरंदाजी सब जूनियर 2024 का आयोजन कहाँ किया गया था? तो इसका जो आयोजन है ये आपका साइंस कॉलेज मैदान कहाँ, रायपुर में इसका आयोजन किया गया था। कब इसका शुभारंभ हुआ था? तो देखिए दोस्तों इसका जो शुभारंभ हुआ था ये 5 जनवरी 2024 को इसका शुभारंभ हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिएगा, थाई बॉक्सिंग 2024 में छत्तीसगढ़ के खिलाड़ियों ने कुल कितने पदक जीते? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों छत्तीसगढ़ के खिलाड़ियों ने कुल 10 पदक जीते, ठीक है। 10 पदक में से 8 स्वर्ण, 8 स्वर्ण पदक, ठीक है, और 1 रजत पदक और 1 कांस्य पदक।
ठीक है, क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, सड़सठवीं राष्ट्रीय सॉल बास्केटबॉल 2024 की के बालक वर्ग का विजेता है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़। ठीक है, छत्तीसगढ़ जो है दोस्तों ये सड़सठवीं राष्ट्रीय सॉल बास्केटबॉल 2024 के बालक वर्ग का विजेता है। और इसके अलावा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखिएगा कि बालिका वर्ग का विजेता भी कौन है, तो बालिका वर्ग का विजेता भी छत्तीसगढ़ है। और जो उप विजेता है बालक वर्ग का, बालक वर्ग का उप विजेता है दिल्ली, ये बालक वर्ग का उप विजेता है। ठीक है, और, और जो बालिका वर्ग का उपविजेता है वो कौन है, तो हरियाणा, ये बालिका वर्ग का, बालिका वर्ग का विजेता कौन, तो हरियाणा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, उज्बेकिस्तान के ताशकंद में आयोजित Asia para arm wrestling championship में स्वर्ण पदक जीतकर छत्तीसगढ़ के किसने देश व प्रदेश में नाम रोशन किया, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों Shrimant Jha, Shrimant Jha, option number A. अगला देखिएगा, दुबई में आयोजित विश्व कराटे चैंपियनशिप 2024 में स्नेहा बंजारे ने सीनियर वर्ग के अड़सठ किलोग्राम वर्ग में रजत पदक जीती, वह कहाँ की रहने वाली है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कोरबा के रहने वाली। कहाँ की रहने वाली है दोस्तों आपका स्नेहा बंजारे, तो छत्तीसगढ़ के कोरबा की रहने वाली है। अगला देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं, छत्तीसगढ़ के नंबर वन महिला बैडमिंटन खिलाड़ी कौन है जिसने युगांडा इंटरनेशनल चैलेंज 2024 में महिला एकल का खिताब हमवतन श्रुति मुंदाहा को हराकर जीता, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आकर्षी कश्यप। ठीक है, आकर्षी कश्यप कौन सी खिलाड़ी हैं, तो ये बैडमिंटन खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, all India champion series under 16 tennis tournament में 2 मई 2024 को बालिका वर्ग में छत्तीसगढ़ की कौन विजेता बनी, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों ईशा शर्मा बनी। अगला देखिएगा, शहीद वीर नारायण सिंह अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम कहाँ स्थित है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नवा रायपुर में। कहाँ स्थित है शहीद वीर नारायण सिंह अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम, तो नवा रायपुर में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, श्री गुरु नानक स्कूल राजनांदगांव की छात्रा कुमारी अनीशा साहू का संबंध किस खेल से है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों किस खेल से संबंधित है, हॉकी खेल से संबंधित है। ठीक है, देखिए दोस्तों इसका चयन जो है वो under, under 21 Indian hockey team में हुआ है। किसका चयन, तो अनीशा साहू का। अगला क्वेश्चन देखिएगा, छत्तीसगढ़ के किस खिलाड़ी को बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया ने जूनियर भारतीय बास्केटबॉल टीम का चयनकर्ता नियुक्त किया है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों Kalva Radha Rao, option number A. अगला देखेंगे, ये है दोस्तों कालवा राधा राव। ठीक है, इनका चयन कहाँ हुआ है, तो बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया ने इनको जूनियर भारतीय बास्केटबॉल टीम का चयनकर्ता नियुक्त किया है। अगला देखिएगा, छत्तीसगढ़ के भावेश सारंग का संबंध किस खेल से है? तो देखिए दोस्तों छत्तीसगढ़ के जो भावेश सारंग हैं इनका संबंध भारतोलन खेल से है। किस खेल से संबंधित है? तो भारतोलन खेल से संबंधित है। छत्तीसगढ़ की मिली जुग ने ओपन इंटरनेशनल चैंपियनशिप में एक गोल्ड एक सिल्वर मेडल जीत लिया, वह किस खेल से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों पिकल बॉल। अगला देखिएगा, छत्तीसगढ़ के शशांक सिंह का संबंध किस खेल से है? तो देखिए दोस्तों छत्तीसगढ़ के शशांक सिंह का संबंध है क्रिकेट से, ठीक है। और याद रखिएगा दोस्तों कि ये सीसीपीएल सीसीपीएल 2024 में कहाँ के कप्तान थे? तो बिलासपुर के, बिलासपुर के कैप्टन थे। इसके अलावा याद रखिएगा दोस्तों कि आईपीएल 2024 में, आईपीएल 2024 में पंजाब सुपर किंग्स के खिलाड़ी भी रह चुके हैं आपका शशांक सिंह। अगला क्वेश्चन है, sixth Khelo India youth games 2024 में छत्तीसगढ़ के खिलाड़ियों ने कुल कितने पदक जीते? ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आठ पदक जीते छत्तीसगढ़ के खिलाड़ियों ने। ठीक है, तो देखिए छह जो पदक था ये रजत पदक था, छह रजत पदक और दो कांस्य पदक, छह रजत और दो कांस्य। इसके अलावा गोल्ड पदक कितना? तो देखिए स्वर्ण पदक जीरो, एक भी स्वर्ण पदक नहीं जीते छत्तीसगढ़ के खिलाड़ी। अगला क्वेश्चन है, sixth Khelo India youth games 2024 में छत्तीसगढ़ का रैंक कौन सा है? तो देखिएगा पहला, दूसरा, तीसरा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। ठीक है, देखिए दोस्तों छत्तीसगढ़ का जो रैंक था वो कौन सा था? तो छत्तीसगढ़ का रैंक था पच्चीसवां। कौन सा रैंक था छत्तीसगढ़ का? तो पच्चीसवां। देखिए पहले नंबर पर था आपका महाराष्ट्र, पहले नंबर पर कौन? महाराष्ट्र। कितने पदक के साथ? तो एक सौ अंठावन पदक के साथ, एक सौ अंठावन पदक के साथ महाराष्ट्र पहले नंबर पर। और दूसरे नंबर पर दोस्तों तमिलनाडु, ठीक है, कितने पदक के साथ? तो उन अंठानवे पदक के साथ सेकंड नंबर पर। और थर्ड नंबर पर था आपका हरियाणा, थर्ड नंबर पर कौन? तो हरियाणा। अगला क्वेश्चन है, sixth Khelo India youth games 2024 में मोनू नेताम ने कौन सा पदक जीता? तो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों रजत पदक जीता मोनू नेताम ने। ठीक है, इसने दो रजत पदक जीता। अगला क्वेश्चन है, देखेंगे दोस्तों जैसे छत्तीसगढ़ के पदक विजेता six Khelo India youth games में, तो देखिएगा मोनू नेताम, इसने बॉल मलखम ऑपरेटर्स चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता था? रजत पदक जीता था। इसके अलावा फिर से मोनू नेताम ने ऑलराउंड मलखम चैंपियनशिप में ही रजत पदक जीता। और ऋतिक कुमार कला रिपेयर्ड में कौन सा पदक जीता इसने? रजत पदक जीता। इसके बाद मनु यादव, इसने कुश्ती में, और अभिषेक यादव, इसने भी कुश्ती में कौन सा पदक जीता दोनों ने? तो रजत पदक जीता दोनों ने। इसके अलावा बालिका वर्ग में देखेंगे तो तलवारबाजी में रजत पदक जीती कौन? तो बालिका वर्ग में कौन सा पदक प्राप्त हुआ छत्तीसगढ़ को? तो देखिए तलवारबाजी में बालिका वर्ग को रजत पदक प्राप्त हुआ। और मानू ध्रुव ने हैंगिंग मलखम अपरेटस चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीता। इसके अलावा बेन, बेनी रिबा जिसने तलवारबाजी में क्या किया? कांस्य पदक जीता। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय म्यूथाई चैंपियनशिप 2024 में इनमें से स्वर्ण पदक विजेता कौन नहीं है? तो देखते हैं राजकुमार। तो देखिए राजकुमार इसने स्वर्ण पदक जीता था राष्ट्रीय म्यूथाई चैंपियनशिप 2024 में। दिव्या अग्रवाल ने भी जीता था, तोसी पांडे ने भी, यानी कि प्रवीण जायसवाल। देखिए दोस्तों जो प्रवीण जायसवाल है इसने कांस्य पदक जीता। कौन सा पदक जीता राष्ट्रीय म्यूथाई चैंपियनशिप में? तो कांस्य पदक जीता। देखिए इसका जो आयोजन किया गया था दोस्तों ये पच्चीस से पच्चीस से तीस मई को इसका आयोजन किया गया था। इसका कहाँ? तो असम में इसका आयोजन किया गया था। असम के जो गुवाहाटी है वहां पर इसका आयोजन किया गया था। और इसमें छत्तीसगढ़ को कितने पदक प्राप्त हुए? तो छत्तीसगढ़ को सात पदक प्राप्त हुए कुल, ठीक है, जिसमें से दोस्तों चार स्वर्ण, चार गोल्ड और तीन आपका कांस्य पदक, चार स्वर्ण और तीन कांस्य पदक जीता छत्तीसगढ़ ने। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय म्यूथाई चैंपियनशिप 2024 में कांस्य पदक विजेता इनमें से कौन नहीं है? तो देखते हैं कौन नहीं है। सु, सुभांश मानिकपुरी, तो देखिए ये तो कांस्य पदक विजेता है। प्रवीण जायसवाल ये भी कांस्य पदक विजेता है। और अर्चित केसरवानी ये भी कांस्य पदक विजेता है। यानी कि समिधा अग्रवाल दोस्तों ये क्या है? स्वर्ण पदक विजेता है। कौन है? स्वर्ण पदक विजेता है समिधा अग्रवाल जी।